हेलो फ्रेंड टूड़े एक्जाम में आपका स्वागत है आज के मोस्ट इंपोर्टेंट करंट अफेर है फ्रेंड यदि आपने हमारे चैनल को सब्क्राइब लाइक नहीं किया तो सब्क्राइब लाइक ज़रूर के और साथ में बेल आइकन को परस करना नहीं बूले फ्रें और फ्रेंड यहां के पर्धार मंत्र डूट्ष कोटिनब्रा और हहां की मुदर drastically अस्टेलियन डॉलर क्या फ्रेंज अस्टेलियन डॉलर यहां की मुद्रा है नेस्ट कोशन हाल ही में T20 में सर्वेदी विकट लेने वाले गयांदबाज कौन बन गई है साहिद अफरीदी, लसीन मलिंगा, जस्परीद बुमराई या इन में से कोई ने हाल ही में किस देश ने गगन यान मिसन के लिए भारतिया नतरी सियात्रियों को प्रक्सेशित करने की कोशन है अमेरिका, जापान, चेनी यार रूस इसका राइट आंसर फ्रेंस रूस कौनसा फ्रेंस रूस तो friends इसमें कोशन में रूस आ गए तो रूस चे बारे में देखते है जो related और कोशन बन सकते हैं तो friends रूस की राज़दानी है मासको और यहां के राष्टपती कोन है? वाला दिमीर पुतीन कोन है? वाला दिमीर पुतीन है निदनु आइवे कौनती लेखक, गायक, अभिनेत्री या इसमें से कोई नहीं फ्रेंट्स इसमें यह अफ्सन हो सकता है इसके क्या राइट इसका राइट आशर फ्रेंट अभिनेत्री कौनती फ्रेंट अभिनेत्री Next question आस्ट कोजिट देशन हाली में किस देश ने अपनी राजधानी को पूरी कलीमंतन में अस्थाननतन किया हैं इंडोनेशा के बारे में जो रिलेटर कोछन और बन सकते हैं तो फ्रेंडोनेशा के मुद्रा कोन है रुपईया कोना प्रेंज रोपईया, next question, हाल ही में B S में 25 वे महा निर्देशा कोन बने है, राजिंदर वेनन, विवे कुमार, जोहरी, राजकुमार या खुस्वन सिंग, इसका राई टांसर फ्रेंज, विवे कुमार जोहरी, कौन में फ्रेंज, विवे कुमार जोहरी, Friends, पूरान नाम है सीमा सुरक्षबल क्या Friends? implement का पूरान नाम क्या है सीमा सूरक्षबल और इसके स्थापन वहुए थी 1. December 1995 कब हुए थी, Friends? 1. December 1995 हाली हमें गयस अधारित बिजली सेंधर के लिए Reliance Power ने किस देश के साथ समझे होता किया है अमेरिका चापान बंगलादेश या चीन इसका राइट आंसर फ्रेंस बंगलादेश कोंसा फ्रेंस बंगलादेश के साथ समझ होता क्या है फ्रेंस इसमें बंगलादेश है तो बंगलादेश के रिलेटर कोस्टन और क्या बन सकते है देखते है तो फ्रेंस बंगला देश की राजदानी है धाका, क्या फ्रेंस बंगला देश की राजदानी क्या है धाका और यहां के परतान मंतरे सेख हशीना, कौन फ्रेंस शेख हशीना और राश्क पती है अब्दुल हमीद, कौन फ्रेंस अब्दुल हमीद, और यहां के अध्यक्स कोन कि अभुल हमीद, यहां के भी अधि defined को न है अबदूल हमीद, और यहां की मुद्रा क्या है? टाका ,क्या फ्रेंस है यहां की मुद्रा टाका फ्रेंस्य करके आपने हमारे चैनल को सब्क्राइब और like निए ग कर्यों तो हाली में एसोशियन और वर्ल्ड एलेक्शन बोडीज की चोथी मास सभा की मेजबानी कौन करेगा नए दिल्ली, बैंगलोर, बॉंबई ये चन्नाई इसका राइट आन्सव है फ्रेंस बैंगलोर कौन करेगा फ्रेंस बैंगलोर तो फ्रेंस इसमें बैंगलोर आगे तो बैंगलोर से और रिलेड़िट कोशन हमारी क्या बन सकते हैं तो फ्रेंस राज्य कौन सा है करनाटक करनाटिक राजधानी कौन सी है बैंगलोर क्या है फ्रेंस राज्य कौन सा है करनाटक और करनाटिक राजधानी है बैंगलोर और राज्य आपार यहां के कोन है वज्व भाही वाला कोन फ्रेंज्व वज्व भाही वाला और यहां के मुख्य मंत्री बियस यथूरप्पा कोन फ्रेंज्व मुख्य मंत्री कोन है बियस यथूरप्पा Next question हाल ही में A68 History of India Railway नामक पुस्तक का अनावर्न किया गया किसके द्वारा किया गया फ्रेंस भावेज मितल, गोतम मिस्रा, गोपाल सिंग या राजेंदर भी अकले कर इसका राइट आंस्वर फ्रेंस राजेंदर भी अकले कर कौन सा फ्रेंस फ्रेंस इसका राइट आस्वर है 36 गड़ क्या है फ्रेंस 36 गड़ तो फ्रेंस कोस्टन में 36 गड़ आगया तो 36 गड़ से related और कोस्टन हमारी क्या बन सकते है तो फ्रेंस 36 गड़ की राजदानी क्या है राइपूर और राज्यपाल अनूसुया और यहां के मुख्या मंत्री को फ्रेंस भूपेस बगेल तो फ्रेंस कल पूछा गया आपसे सवाल हाल ही में किस देश ने अपने पहले हुमनोईट फुडोर को अंत्रिक्ष में वेजा जापान, अमेरिका, रूस या भारत इसका राइट आज़ फ्रेंस रूस, कौन सा फ्रेंस रूस तो फ्रेंस अब आज का सवालाब के लिए जो आपको कॉमेंट बोक्स में देना है हाल ही में किस देश ने आर्करिटिक में तैरता हुआ परमानू रियक्टर लॉंच किया है फ्रेंस यहां पे ये देश है इसमें लिगा हाल ही में किस देश फ्रेंस क्या है ये देश आर्करिटिक में तैरता हुआ परमानू रियक्टर लॉंच किया है चीन, जापान, रूस, अमेरिका फ्रेंस जो इसका राइट आपको कॉमेंट बोक्स में जरू देना है फ्रेंस अपडेट के लिए हमारे यूटूब चैनल टूड़े एक्जाम को सब्क्राइब लाइक करना न भूले और साथ में परती दिन सुबह करन्ट अफेरों चीके के वीडियो जरूर देखे दोस्तों आज की करन्ट अफेर की पीडियो आप हमारे डिस्करप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं तो आपकी वीडियो आज फ्रेंस कैसे लगी यह आपको कॉमेंट बोक्स में जरूर देना है तो थैंक्यू ओके बाई आपसे फिर अगली वीडियो में मिलते हैं